नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Akshit astro master. मेरे तुला लगन एवं Tula rashi वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? इस फल कथन में जीवन के हर महत्वपूर्ण पहलू पर बात करेंगे, इसलिए आप कंप्लीट वीडियो देखें। हर पहलू महत्वपूर्ण है, कोई भी पहलू मिस ना करें। स्वास्थ्य, धन संपत्ति, घर परिवार, शिक्षा, कार्य व्यवसाय, भाग्य, प्रेम संबंध आदि। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं धन संपत्ति की। दोस्तों नववर्ष 2021 धन संपत्ति के मामलों के लिए उत्तम रहेगा। अकस्मात धन लाभ के भी योग बन रहे हैं। पैतृक संपत्ति प्राप्ति का योग भी है। इस वर्ष आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर रहने वाली है। बचत करने में आप सफल रहेंगे। दोस्तों वर्ष 2020 से तुलना की जाए तो 2020 में आय में कमी तो व्यय में वृद्धि मानसिक परेशानी का कारण बनी हुई थी, परंतु अब नववर्ष 2021 में व्यर्थ के व्ययों पर लगाम लगेगी। आय में वृद्धि होगी। आर्थिक स्थिति की मजबूती से इस वर्ष आप सुख एवं प्रसन्नता का अनुभव करेंगे। आप लगातार आय वृद्धि के लिए प्रयासरत रहेंगे तथा आपके प्रयास सफल सिद्ध होंगे। दोस्तों इस वर्ष आपको अपनी मेहनत, कार्यकुशलता, अनुभव तथा प्रयासों का पूर्ण फल लाभ के रूप में मिलेगा। आपकी मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी, बल्कि मेहनत से अधिक ही लाभ मिलेगा। दोस्तों वर्ष के प्रारंभ से ही राशि स्वामी शुक्र धन भाव में भ्रमण कर धन भाव की शुभता में वृद्धि करेंगे। लग्जरी लाइफ एवं भौतिक सुखों के कारक शुक्र का धन भाव में भ्रमण धन के संबंध में अति उत्तम है। धन में वृद्धि होगी, बैंक बैलेंस बढ़ेगा। शुक्र की अष्टम भाव अपने ही भाव पर दृष्टि और इसके साथ गुरु की भी अष्टम भाव पर दृष्टि अकस्मात धन लाभ के योग बना रही है। दोस्तों इस वर्ष आपको पैतृक संपत्ति संबंधी या ससुराल पक्ष से धन लाभ हो सकता है। दोस्तों अप्रैल से लेकर सितंबर माह तक गुरु पंचम भाव पर भ्रमण करेंगे। यह समय निवेश के लिहाज से अति उत्तम रहेगा। निवेश कार्यों से धन लाभ होगा। रुका, अटका तथा फंसा हुआ धन इस समय सीमा में कम प्रयास से ही मिल सकता है। शेयर बाजार से संबंधित कार्य करने वाले दोस्तों के लिए भी यह समय सीमा उत्तम रहेगी। ठंडे तथा मंदे पड़ चुके शेयरों में तेजी आएगी। गुरु के पंचम भाव में भ्रमण से आपको आर्थिक उन्नति, सफलता, लाभ तथा आय वृद्धि के अनुकूल अवसर मिलेंगे। इस समय सीमा में आपके साहस, पराक्रम, मेहनत तथा बुद्धि बल से धन खींचा चला आएगा। धन की कोई कमी नहीं रहेगी।
दोस्तों, बात करें घर परिवार की तो पारिवारिक दृष्टिकोण से यह वर्ष मिले जुले परिणाम लेकर आएगा। द्वितीय भावस्थ केतु तो चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहे हैं शनि। यह ग्रह गोचर पारिवारिक सदस्यों के साथ कुछ कटुता का अनुभव करवाएगा, परंतु बात कोई खास परेशानी की नहीं है। शनि के साथ युति में गुरु तो वर्ष आरंभ में केतु के साथ युति में शुक्र के फलस्वरूप पारिवारिक सदस्यों के साथ मधुरता कायम रहेगी। छुटपुट तू तू मैं मैं हो सकती है, मामला कोई खास बिगड़ेगा नहीं। आपको अपनी वाणी और व्यवहार में परिवर्तन करना बहुत आवश्यक रहेगा। वाणी और व्यवहार से कभी-कभी घर परिवार की सुख शांति गड़बड़ा सकती है। इस वर्ष वाणी पर राहु केतु का प्रभाव रहेगा, इसलिए बुद्धि विवेक से सोच समझकर वाणी का प्रयोग करें। कटु एवं कुशब्दों का प्रयोग ना करें। साफ तथा सच बोलें, दोगली बात ना करें, वाणी को नियंत्रण में रखें। दोस्तों, वर्ष प्रारंभ में दाम्पत्य भाव पर मंगल के भ्रमण से क्रोध के वशीभूत होकर दाम्पत्य जीवन में कुछ मतभेद पैदा हो सकते हैं, इसलिए खासकर वर्ष के शुरुआती मास क्रोध, आवेश और उग्रतापूर्ण व्यवहार ना करें। क्रोध एवं वाणी पर नियंत्रण रखें। दोस्तों, अप्रैल से लेकर सितंबर माह तक गुरु पंचम भाव में भ्रमण करेंगे। यह समय पारिवारिक क्षेत्र में सुख शांति का रहेगा। संतान के साथ भी पहले से कोई मतभेद थे तो इस समय अवधि में वह मतभेद दूर होंगे। संबंधों में मधुरता बढ़ेगी, संतान सुख में वृद्धि होगी। इस समय संतान क्षेत्र से कोई सुखद समाचार मिल सकता है। संतान संबंधी रुके कार्य पूर्ण करने के लिए बहुत शुभ समय है। इस समय अवधि में बड़े भाई और मित्रों का पूर्ण सुख सहयोग मिलेगा। वह हर समय आपकी सहायता करने के लिए तत्पर रहेंगे। बड़े भाई और मित्रों के माध्यम से लाभ मार्ग प्रशस्त होगा। बड़े भाई की उन्नति के लिए भी शुभ योग बनेंगे। परस्पर संबंधों में मधुरता बढ़ेगी। पंचम भाव पर गुरु के भ्रमण से नव दंपतियों के लिए इस समय घर में संतान के जन्म का भी शुभ योग बन रहा है। दोस्तों, बात करते हैं नववर्ष भाग्य के संबंध में कैसा रहेगा। दोस्तों, आपकी राशि के लिए भाग्य भाव के स्वामी बुध हैं। दोस्तों, वर्ष आरंभ से ही बुध की पूर्ण दृष्टि अपने भाव भाग्य भाव पर पड़ेगी, जो कि नव वर्ष में भाग्य वृद्धि को दिखा रही है। बाहुबल भाव से बुध के साथ लाभ भाव के स्वामी सूर्य भी भाग्य भाव को पूर्ण दृष्टि से देखेंगे। इस वर्ष आपको बाहुबल के साथ भाग्य बल का भी पूर्ण सहयोग मिलेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं कार्य व्यवसाय और व्यापार के संबंध में। दोस्तों, कार्य व्यापार और व्यवसाय के दृष्टिकोण से यह वर्ष बहुत ही अनुकूल है। आप अपने भाग्य और कर्म के द्वारा कार्यों में सफलता तथा उन्नति प्राप्त करते चले जाएंगे। आप मेहनत के कार्य से घबराकर पीछे नहीं हटेंगे। मेहनत तथा पुरुषार्थ से कार्य कर लाभ मार्ग प्रशस्त करेंगे। दोस्तों, वर्ष के प्रारंभ से ही आप अपने कार्य व्यवसाय को लेकर बहुत उत्साहित रहेंगे। आप में नवीन ऊर्जा शक्ति का संचार होगा।
इस वर्ष आप में अपने कार्य, व्यवसाय और व्यापार को सफलता एवं उन्नति के शिखर तक ले जाने की इच्छा प्रबल होगी। दोस्तों, वर्ष प्रवेश के समय बन रहे ग्रह गोचर पर एक दृष्टि डालें तो सब कुछ साफ एवं स्पष्ट हो जाएगा। दोस्तों, व्यापार भाव में स्थित होकर ऊर्जा कारक मंगल आपकी राशि पर दृष्टिपात कर रहे हैं। यह दृष्टि आप में जोश एवं ऊर्जा शक्ति की वृद्धि कर रही है, जो आप में इस वर्ष कुछ नया तथा बड़ा करने के लिए प्रेरित करेगी। इसके साथ ही कर्म भाव पर केंद्र स्थान से ही तीन दृष्टियां पड़ रही हैं, गुरु, शनि एवं मंगल की। इन दृष्टियों के फलस्वरूप कर्म भाव मजबूत स्थिति में है। आप कर्म करेंगे, कर्म प्रधान बनेंगे। दोस्तों, वर्ष आरंभ से लाभ भाव के स्वामी सूर्य का साहस पराक्रम भाव में गोचर अति उत्तम बना हुआ है। आपके साहस पराक्रम में वृद्धि होगी, आत्मविश्वास बहुत अच्छा रहेगा। कार्यक्षेत्र में आप जोश एवं ऊर्जा शक्ति युक्त रहेंगे, उत्साहित मन से कामकाज में जुटे रहेंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी यह वर्ष पदोन्नति के शुभ योग लेकर आएगा। कार्यस्थल पर सहकर्मियों और उच्च अधिकारियों के साथ मित्रतापूर्ण व्यवहार रहेगा, परंतु वर्ष के शुरुआती माह कार्यस्थल पर भी वाणी और व्यवहार पर नियंत्रण रखें, क्रोध ना करें। दोस्तों, अप्रैल से लेकर सितंबर माह तक का समय कोई नया कार्य, व्यवसाय, प्रोजेक्ट या व्यापार शुरू करने के लिए बहुत शुभ है। इस अवधि में संतान के नाम से शुरू किया गया कार्य व्यापार धनदायक सिद्ध होगा। आर्थिक उन्नति, लाभ तथा आय वृद्धि के प्रबल योग बन रहे हैं। दोस्तों, बात करें शिक्षा की तो विद्यार्थियों के लिए अप्रैल से लेकर सितंबर माह तक का समय उत्तम है, खासकर उच्च शिक्षा से संबंधित विद्यार्थियों के लिए। विद्यार्थियों की शिक्षा में रुचि एवं एकाग्रता में वृद्धि होगी। वह शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा कार्य करेंगे। पंचम भाव पर गुरु के प्रभाव से अनुसंधान कार्यों एवं क्रिएटिविटी संबंधी कार्यों में सफल रहेंगे। विद्यार्थियों की क्रिएटिविटी कमाल की होगी। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों को गुरु फुल सपोर्ट कर रहे हैं। प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेना चाह रहे हैं तो वर्ष मध्य के महीने बेहद अनुकूल दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों, बात करें स्वास्थ्य की तो वर्ष आरंभ में राशि स्वामी शुक्र द्वितीय भाव में मंगल की राशि में विराजमान होकर राहु केतु से ग्रस्त रहेंगे। राशि पर भी शनि व मंगल की दृष्टि पड़ रही है। रोग भाव के स्वामी गुरु भी शनि के संपर्क में है, इसलिए वर्ष आरंभ में आप में क्रोध के भाव की अधिकता से आपका स्वभाव कुछ चिड़चिड़ा तथा निराशावादी रहेगा। परंतु 5 अप्रैल से गुरु के राशि परिवर्तन से आपके स्वास्थ्य तथा स्वभाव में बेहतर बदलाव आएगा। पंचम भाव से गुरु आपकी राशि पर दृष्टि डालेंगे। गुरु की इस दृष्टि से नकारात्मक विचारधारा दूर होगी। विचारों में शुद्धता के साथ सोच में सकारात्मकता देखने को मिलेगी। अप्रैल के बाद आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। आप शारीरिक स्वास्थ्य के साथ मानसिक रूप से भी स्वस्थ एवं प्रसन्न रहेंगे। नवीन विचारधारा नई योजनाओं को जन्म देगी। शनि की रोग भाव पर दृष्टि के फलस्वरूप योग साधना तथा व्यायाम भी नियमित रूप से करते रहें। खासकर नववर्ष की शुरुआती और अंतिम तिमाही में सतर्कता बरतें।
दोस्तों, बात करें प्रेम संबंधों की तो प्रेमी जन के साथ अचानक मतभेद उभरने से समस्याएं बढ़ सकती हैं। किसी के बहकावे में ना आए, एक दूसरे के प्रति विश्वास बनाए रखें। वर्ष मध्य के महीनों में प्रेम संबंधों में मधुरता वृद्धि होगी। इस समय एक दूसरे की भावनाओं को समझने का मौका मिलेगा। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी, लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।